नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं वीकली करंट अफेयर में सितंबर थर्ड वीक के महत्वपूर्ण करंट अफेयर को, जिनका संबंध environment and Science & Technology के साथ है, जहां पे हम इसे कवर करते हैं स्टैटिक प्लस डायनेमिक दोनों तरीके से, ताकि इससे रिलेटेड सभी फैक्ट आपको अच्छे से समझ आए और आप एग्जाम में बेहतर परफॉर्म कर सके। और हम अब इस सेशन को थोड़ा ज़्यादा इनोवेटिव कर रहे हैं धीरे धीरे, जिसमें कि हम इसमें फैक्ट्स, एमसीक्यूज, मोटिवेशन, ट्रिक्स, बहुत सारी बातों को आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। और सबका एक ही और केवल एक ही ऑब्जेक्टिव है कि आप अपने टारगेट या लक्ष्य तक ज़्यादा आसानी से पहुंच सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो आज के सेशन में देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट है जो पिछले वीक में हुआ है आपका world ozone day, world rhino day, Bharat में चीता पुनर्वास यानी चीता रिहैबिलिटेशन, रीइंट्रोडक्शन भी कह सकते हैं, और पीएम प्रणाम योजना। ये चारों महत्वपूर्ण आज का जो है कंटेंट है, जहां से आप ऊपर की तीनों चीजों को देखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट है हम समझेंगे। अब यहाँ पे हमको समझना है कि करंट अफेयर का ये सेशन अब दिनों दिन और ज़्यादा बेहतर होता जाएगा, क्योंकि आपका एग्ज़ाम करीब आ रहा है और एग्ज़ाम रिलेटेड बहुत सारे ऐसे कंटेंट आपको दिए जाएंगे ताकि आप एग्ज़ाम में बेहतर परफॉर्म कर सकें। ठीक है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। और जैसा कि आप सभी को पता है कि बीच में सितंबर के पहले अगस्त का कुछ करंट अफेयर और जुलाई का कुछ दिन का करंट अफेयर बच गया था, उसे जल्द ही नए सेशन में आपको प्रोवाइड करूंगा ताकि उस बीच के जो current affairs थे वो भी पूरी तरह से कवर हो जाएं, ताकि एग्जाम में आप अच्छे कर, अच्छा परफॉर्म कर सकें। ठीक है, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले world ozone day, every year जो है वर्ल्ड ओजोन डे 16 सितंबर को ही सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों किया जाता है उसके पीछे एक हिस्ट्री है, उस हिस्ट्री को समझेंगे तो आपका वो स्टैटिक पार्ट कवर हो जाएगा। लेकिन आप यहाँ पे समझ लेते हैं पहले डायनेमिक पार्ट को। तो डायनेमिक पार्ट में देख रहे हैं कि world ozone day every year कब मनाते हैं, 16 सितंबर को मनाते हैं। This is very very important. और this year 22 की 2022 की है ना, 2022 की जो थीम थी, जो जिस विषय पर ये वर्ल्ड ओजोन डे की ये मीटिंग हुई या ये सेलिब्रेट किया गया, वो क्या था? ये था global cooperation protecting life on earth, पृथ्वी पर जीवन की रक्षा करने वाला वैश्विक सहयोग। ठीक है, ये ग्लोबल कोऑपरेशन क्या होता है आइए हम उसे समझ जाएंगे, है ना। आइए उसको समझने का थोड़ा सा प्रयास भी ये कर लेते हैं कि ग्लोबल कोऑपरेशन का मतलब सभी कंट्री के द्वारा आपस में क्या होगा, इस प्रकार कंट्रीब्यूट किया जाएगा Environmental प्रोटेक्शन को लेकर। जहां पे जो ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट होता है, यानी कि ओजोन लेयर को क्षरण करने वाला जो भी लाइक जो एलिमेंट होता है जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन, HCFC, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, फ्रीऑन, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उन सबको क्या करेंगे, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड करेंगे या प्रतिबंधित करेंगे ताकि ओजोन लेयर का डिप्लेशन या क्षरण ना हो सके। तो सभी कंट्री के द्वारा यदि Environmental पॉलिसी बनाई जाएगी, अपनाई जाएगी, तभी ना ये होगा। तो उस वही को हम कहते हैं, उसी को कहते हैं ग्लोबल कोऑपरेशन। ठीक है, अब अगर ऐसा कर लेते हैं तो ऑब्वियसली क्या है, पृथ्वी पर बहुत सारी चीज़ें बेहतर होंगी। अब इसका उद्देश्य क्या है, तो कोई भी डे को सेलिब्रेट करने का एक ही और केवल एक ही उद्देश्य होता है, वो होता है अवेयरनेस, कि उसके प्रति लोग अवेयर हो, अवेयर होने पर ऑटोमेटिकली चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। ठीक है, उसके बारे में जागरूकता पैदा करना ताकि उसका संरक्षण किया जा सके। क्यों मनाते हैं, तो देखिए है ना, कब क्यों मनाते हैं, तो एक्चुअल में क्यों का आंसर क्या है, 1987, 16 सितंबर 1987 को क्या था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर क्या किया गया था, हस्ताक्षर किया गया था। अभी हिस्ट्री इसका बताऊंगा मैं आपको, ये मॉन्ट्रियल क्या है और क्यों ऐसा इंपॉर्टेंट है तो समझेंगे, लेकिन फिलहाल समझिएगा ये जो डे देख रहे हैं 16 सितंबर को ही हुआ था। That's why इसे क्या किया गया था, इसे रिकॉल करने के लिए या इसे रिमेंबर करने के लिए, याद करने के लिए हम इसी डे को वर्ल्ड ओजोन डे सेलिब्रेट करते हैं। अब यहाँ पे वाई का आंसर में बाकी बात कौन क्यों है, तो क्यों है तो ये समझ में आ गया, इसके कारण है। अब कब से मनाया गया, तो ये तो हो तो गया था 1987 16 सितंबर को, लेकिन बहुत बाद में 19 दिसंबर 1994 को यूनाइटेड नेशन की एक सभा होती है और वहां पे इसे मनाने का, सेलिब्रेट करने का फाइनली डिक्लेरेशन तय होता है, यानी घोषणा की जाती है कि उस दिन में हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हस्ताक्षर किया था, साइन किया था। तो अब उस डे को रिमेंबर करने के लिए, क्योंकि वो ऐतिहासिक दिन था, that's why हम इसे कहेंगे कि इस डे को वर्ल्ड ओजोन डे के तौर पे सेलिब्रेट करे पूरी दुनिया, क्योंकि यूनाइटेड नेशन के जितने मेंबर कंट्री हैं सभी सभी महत्वपूर्ण कंट्री इसमें शामिल है। ठीक है, तो इस बात को आपको समझना था। तो क्या क्या इंपॉर्टेंट है, डे इंपॉर्टेंट है, थीम इंपॉर्टेंट है और क्यों मनाया जा मनाया जाता है ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गया। अब चलिए, अगर ऐसा समझ लिए हैं तो अब हम इसके थोड़ा स्टैटिक पार्ट की ओर मूव करते हैं। तो स्टैटिक पार्ट में जब समझेंगे तो सबसे पहले यहां पे समझ लीजिएगा कि ओजोन लेयर होता क्या है। ओजोन लेयर समझते हैं तो जैसे कि इमेजिन करिए हमारी अर्थ है, अर्थ से ऊपर जाएंगे तो अलग अलग लेयर्स आते हैं। इस प्रकार एटमॉस्फेयर का ये लेयर भी एग्जाम में पूछा जाता है, और अगर आप पास्ट ईयर के एग्जाम दिए होंगे तो इस चीज़ को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे कि पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर एटमॉस्फेयर के लेयर का सही सीक्वेंस अरेंज करिए। ठीक है, तो उसे याद रखने का सिंपल सा तरीका मैंने क्या बताया था, T S M T E, T S M T E से याद रख सकते हैं, ठीक है। जहां पे टी का मतलब क्या है, क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फियर होता है, एस का मतलब है स्ट्रेटोस्फियर या समताप मंडल होता है, और मध्य मीजोस्फियर यानी कि ये मध्य मंडल होता है, ठीक। उसके बाद देखते हैं थर्मोस्फीयर या फिर इसे कहते हैं तापमंडल, तापमंडल। और उसके बाद देखते हैं एक्सोस्फीयर, इसे कहते हैं बहिर्मंडल, ठीक है। उसके बाद कहते हैं ये बहिर्मंडल। तो इस प्रकार ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर और एक्सोस्फीयर, इस प्रकार ये सीक्वेंस अरेंज हो गया। अब होता क्या है, ओजोन जो होती है, ओजोन का अगर हम उसका जो है सूत्र लिखें तो O3 होता है, ऑक्सीजन O3 इस प्रकार लिख सकते हैं उसे। ये O3 या ओजोन जो होती है वो दो जगह पाई जाती है। पहला क्या है, पृथ्वी की सतह से हम देखते हैं तो करीब पृथ्वी की सतह से करीब 12 से 18 किलोमीटर, 8 से 18 भी कह सकते हैं, ठीक है। एक्चुअल में उस रेंज में हमारा होता क्या है, ट्रोपोस्फियर या क्षोभ मंडल होता है। तो यहां पे भी ओजोन मिलता है, पॉइंट नंबर वन, तो यहां पे भी ओजोन मिलता है आपका। और पॉइंट नंबर टू कि यहां पे जब ऊपर जाते हैं तो यहां पे स्ट्रेटोस्फियर में भी ओजोन मिलता है। अब यदि हम देखते हैं दो जगह ओजोन मिलता है तो ओजोन लेयर कौन बनाता है, ओजोन लेयर क्यों बनाता है, तो ओजोन लेयर बनाता है ये आपका स्ट्रेटोस्फियर वाला, यही क्या है, ओजोन लेयर बनाता है। और इससे होता क्या है, सनलाइट जो पड़ती है, सनलाइट में क्या क्या होती है, सनलाइट में बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी वो उसे वो मिलके बना होता है, जिसमें मुख्यतः कहा जाए तीन चीज़ें मैं फिलहाल बता रहा हूँ, ऐसे तो बहुत सारी हैं, है ना। एक होता है अल्ट्रावायलेट, एक होता है विजिबल रेस, एक होता है इंफ्रारेड। तो ये जो अल्ट्रावायलेट रेस होती है, पराबैंगनी किरणें, ये हानिकारक होती हैं। तो पृथ्वी की सतह पर जैसे ही पड़ेंगी यदि, तो ये क्या होता है, स्किन कैंसर होने का डर है, क्योंकि बहुत हार्मफुल है। तो 99% क्या है, अल्ट्रावायलेट रेस को ये क्या है, ओजोन लेयर प्रोटेक्ट कर लेता है। It works like a umbrella, ये अम्ब्रेला जैसे कार्य करता है, ठीक है। ये बात समझ में आई। तो अब ये जो है ओजोन लेयर यदि डिप्लीट हो जाए, इसका क्षरण हो जाए, तो ये अम्ब्रेला टूट जाएगा। भाई छाता में छेद हो जाएगा तो बारिश से भी नहीं बच सकेंगे, धूप से भी नहीं बच सकेंगे। तो सिंपल है कि ओजोन लेयर में होल करने वाले जो एजेंट हैं वो हमारे क्या है, रेगुलर लाइफ में यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि फ्रिज में फ्रीऑन, फ्रिज में क्या है आपका, हाँ, फ्रीऑन और क्लोरोफ्लोरोकार्बन वगैरह यूज़ किया जाता है रेफ्रिजरेटर वगैरह में। बहुत सारे पेंट के डिब्बों में ऐसे क्या है, क्लोरीन ब्रोमीन वगैरह के जो है, जो लाइक एजेंट यूज़ किए जाते हैं, उसके कंपाउंड यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या हार्मफुल है।
तो इस प्रकार हम देखते क्या है कि यदि उनका यूज हम क्या करें, प्रोहिबिटेड कर दें, प्रतिबंधित कर दें, तो ये क्या है, ओजोन लेयर सुरक्षा में या उसके संरक्षण में हमारा एक प्रयास माना जाएगा। अब एक बात समझिए, यदि इसने हमने देखा कि ये जो ओजोन लेयर है ओ थ्री है और वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है अम्ब्रेला जैसे, इसलिए इसे हम गुड ओजोन कहते हैं। और 90% ओजोन क्या होता है, गुड ओजोन होता है, 10% ओजोन बैड ओजोन होता है। तो ये बैड की कहानी क्या है? आपने एक नाम सुना है green house gas. Green house gas क्या करता है? पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ाता है, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ाता है। तो ये जो ओजोन है जो 10% है, ये अर्थ के टेम्परेचर में बढ़ाने में मदद करता है, और ज़्यादा अगर बढ़ जाएगा तो ऑब्वियसली क्या है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। That's why क्या है, ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे और बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी। तो सिंपल सी बात ये है कि ये ओजोन क्या है, यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस जैसे काम करता है। दूसरा ये स्मग भी बना लेता है। स्मग जो होता है पॉल्यूटेंट होता है, उसमें ओजोन एक अनिवार्य एक भाग होता है, तो इसलिए इसे हम बैड ओजोन कहते हैं। तो बैड ओजोन कहाँ मिलता है? ट्रोपोस्फियर या क्षोभ मंडल में। गुड ओजोन कहाँ मिलता है आपको? ये है समताप मंडल में। अब आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइए कि कितने से कितने किलोमीटर के बीच में ओजोन लेयर पाया जाता है, ठीक है, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो ये हुआ पहला स्टैटिक नेचर पार्ट, ठीक। अब दूसरा स्टैटिक पार्ट है कि ओजोन लेयर के संरक्षण के लिए अभी तक केवल तीन ऐसे सम्मेलन हुए हैं। उन तीनों सम्मेलन को आपको याद रखना है, है ना। सबसे पहले नाम है क्या है, वियना सम्मेलन, वियना। दूसरा है क्या है आपका, that is Montreal. Montreal कहाँ पे? कनाडा में मॉन्ट्रियल, ये टमाटर की ट, ठीक है, मॉन्ट्रियल। तो अब यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका दिख रहा है मॉन्ट्रियल, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को ही तो हम बात कर रहे थे अभी तक। क्या बात कर रहे थे कि आप 16 सितंबर 1987 को यह क्या है आपका सम्मेलन हुआ था। तो पहला नंबर का ये है, दूसरा नंबर का ये है। ये हुआ था 1985 में, उसके दो वर्ष बाद जो है 1987 में ये हुआ, और उसके बाद तीसरा देखते हैं, ये था आपका किगाली एग्रीमेंट, किगाली समझौता या किगाली एग्रीमेंट, ठीक है, ये आपका, और कौन से वर्ष में हुआ था? 2016 में हुआ था। ये तीनों ही आपके ओजोन लेयर संरक्षण के लिए किए गए अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है, कोई चौथा नहीं है। तो आपको इतने सारे जब कन्वेंशन या एनवायरनमेंट समिट पूछे जाते हैं तो इन तीनों को याद रख लेंगे तो चैप्टर क्लोज, ठीक। तो ये बात ध्यान रखना। एक इंटरेस्टिंग सी बात बताऊं, आप सभी को पता है कि ओजोन लेयर डिप्लीशन में सबसे जो ज्यादा हार्मफुल है वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, और हम आसानी से दिमाग में आ जाता है। तो वियना कन्वेंशन जब हुआ था ना, इसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन को मतलब जाना ही नहीं गया था। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण लाइक ओजोन डिप्लीट होता है, ओजोन लेयर का क्षरण होता है, ऐसा बिल्कुल पता ही नहीं था, मतलब उसे शामिल ही नहीं किया गया था, सिंपल सी बात।
जब मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ तब क्लोरोफ्लोरोकार्बन के बारे में कहा गया कि ये ओजोन को क्षरण करता, डिप्लीट करता है, ठीक है, तब उसमें सेकंड में शामिल किया गया। ये बात क्लियर हो गया। उसके बाद तीसरा आता है किगाली समझौता जो 2016 में हुआ था। इतनी बातें आप जान लेंगे, काफ़ी है, है ना। अब बाकी जो चीज़ें स्टैटिक पार्ट है वो फिर कभी दूसरे कंटेंट में देखेंगे, ठीक। आइए अब करंट की ओर मूव करते हैं। तो करंट की ओर मूव करते हैं तो उसके बाद दूसरा महत्वपूर्ण पार्ट देखिएगा, वर्ल्ड राइनो डे। अब ये सोच रहे हैं कि ये राइनो डे हमने इसे तो कभी नहीं पढ़ा। भाई ये याद रखिएगा, आपका जो है गेंडा प्रोजेक्ट भी चलता है, है ना, गेंडा परियोजना भी चलती है जो 1987 से स्टार्ट हुई है। बेसिकली जो गेंडा या राइनो होते हैं कुछ ही ऐसे देशों में मिलते हैं, ठीक है, करीब 4 से 5 ऐसे देशों में ही मिलते हैं। भारत में भी उनमें से मिलता है और एशियाई देशों में कुछ में मिलता है। तो यहाँ पे भारत में एक सिंग वाला गेंडा सिर्फ और सिर्फ भारत में मिलता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे भारत में वन हॉर्न जो आपका राइनो होता है वो बहुत कई बार पूछा जा चुका है, यूपीएससी, पीएससी, अलग-अलग राज्यों के पीएससी में भी पूछा जा चुका है, काजीरंगा नेशनल पार्क। लेकिन आज के कंटेंट में नया क्या है, फिर नया ये है, सुनिएगा फ्रेंड्स, कि ये जो राइनो होता है, वर्ल्ड राइनो डे, सबसे पहली बात याद रखिएगा, इसके कंजर्वेशन को लेकर भारत में 1987 को गेंडा प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था। Point number 1। Point number 2 कि वर्ष 2010 में सबसे पहले अफ्रीका ने क्या किया, इस राइनो को मनाने का क्या है, सेलिब्रेट करने का इस प्रकार इनिशिएटिव लिया। मैंने कहा कुछ ही देशों में ऐसा मिलता है, तो अफ्रीका में भी मिलता है यहाँ राइनो, है ना, जावा सुमात्रा में भी मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे समझिएगा कि 2010 में वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के द्वारा, है ना, अफ्रीका वर्ल्ड डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की अफ्रीका यूनिट के द्वारा इसे क्या है मनाने का इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया। अब क्यों किया गया, तो मैं बार-बार वही कह रहा हूं कि इनिश-, वो अवेयरनेस फैलाने के लिए, उसके संरक्षण के लिए, ठीक है, ताकि फ्यूचर में ये एक्सटिंक्ट ना हो जाए, विलुप्त ना हो जाए। तो यहाँ पे हुआ था क्या है, इस प्रकार देखते हैं कि राइनो कंजर्वेशन की अवेयरनेस के लिए ऐसा किया गया था। पूरे वर्ल्ड में राइनो की केवल 5 वैरायटी ही मिलती है, इसमें इंडियन राइनो सबसे ज़्यादा होता है। और अभी एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट आया है लेटेस्ट में कि सबसे ज़्यादा राइनो भी इंडिया में ही मिलते हैं। अब भारत में क्या है, जो सिंगल हॉर्न जो राइनोज होते हैं वो काजीरंगा नेशनल पार्क में मिलते हैं। अब तक तो हम यही पढ़ते आए थे और ये है भी करीब करीब 2600 आसपास का अभी लेटेस्ट डेटा देखा जाए, है ना, आसपास का है। तो अकेले क्या है, काजीरंगा नेशनल पार्क में ही 2500 से ज़्यादा है, तो कह सकते हैं मेजॉरिटी यही मिलती है, ठीक। ये अभी जो है कुछ पहले जो डेटा रिलीज हुआ था उसके आधार पे कह रहा हूँ। अब बाकी और कुछ जगह भी मिलती है राइनो। अगर ये ऑप्शन दिया रहे आप काजीरंगा के फेर में रहेंगे तो काजीरंगा तो करेक्ट है ही, लेकिन ये भी करेक्ट है, ये भी एडिशनली यहाँ पे भी कुछ मात्रा में कुछ पॉपुलेशन मिलती है, जिसमें कि पोबितोरा वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है, पोबितोरा कहते हैं उसे, है ना, एक्चुअल में वो एक आसमी, असमी वर्ड है।
ठीक है, दूसरा राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क, ये सब के सब क्या है, वहीं पे है। कहाँ पे? आसाम पे। तो पहली बात तो ये क्लियर हो जा रहा है कि ये वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है, तो पवित्रा कहाँ पे, आसाम पे है। राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क कहाँ पे आ, जो है आपका, वो भी आसाम पे। काजीरंगा नेशनल पार्क ऑलरेडी हमने पढ़ा, और एक मानस नेशनल पार्क ये भी आपका आसाम पे है, ये तो बहुत फेमस भी है, तो यहाँ पर भी मिलता है। तो ओवरऑल चार ऐसे आप लाइक प्रोटेक्टेड एरिया है जहाँ पे ये राइनोस मिलते हैं, ठीक है। ये और क्या मिलता है भारत में, सभी जगह क्या है, वन हॉर्न राइनोस ही मिलते हैं, एक सिंग वाला गेंडा ही मिलता है, ठीक है। गेंडा क्या होता है, हर्बीवोर्स होता है, याद रखिएगा, शाकाहारी होता है। और इवन एक राज्य है जहां पे हम कहते हैं कि लाइक भारत का जो उत्तर प्रदेश राज्य है वहां पे भी कुछ मात्रा में मिलता है, है ना, दुधवा नेशनल पार्क में कुछ मात्रा में ये मिलता है। और भारत का पहला राष्ट्रीय राइनो प्रजनन और संरक्षण केंद्र कहाँ बना है, पटना में बना है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लीजिएगा क्या क्या, पटना, पटना। तो राइनो, भारत का पहला राइनो लाइक प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र, रिप्रोडक्शन सेंटर जो है और कंजर्वेशन सेंटर कहाँ है आपका, पटना में, ठीक। बस इतनी बातें याद रखिएगा। स्टैटिक पार्ट में बस इतना आएगा फ्रेंड्स कि यहाँ पे मैंने उसे ऑलरेडी डिक्टेट कर दिया है, अदरवाइज मैं इसे मैप के बेस पे बता सकता था कि काजीरंगा यहाँ पर है और बाकी और तीन जगह भी मिलती है, और पैरेलली यहाँ पे दुधवा नेशनल पार्क में भी मिलता है और पटना में ये है। ये इसका स्टैटिक था, ठीक है। इतनी बातें आप याद रखिएगा। अब आगे हम मूव करते हैं कुछ और महत्वपूर्ण बातों की ओर, ठीक है। बीच में हम जो है फैक्ट्स को भी कवर करेंगे, है ना, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट और कुछ एमसीक्यू भी कवर करेंगे। तो आइए आइए अब हम पढ़ते हैं कि नेक्स्ट पार्ट जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूज़ में बहुत सारा देखे होंगे, लेकिन मेरा आज का ये कॉन्टेंट कवर कराने का पर्पस कुछ और है। क्या है कि एग्जाम स्पेसिफिक क्या क्या कॉन्टेंट इसमें याद रखनी है। तो आपको पता है कि भारत से चीता एक्सटिंक्ट हो गया है, विलुप्त हो गया है, एक भी एशियाई चीता नहीं मिलती। अब उसे क्या है, वापस जो है यहाँ पे भारत में लाइक पुनर्वास करने के लिए, पुनः इसे क्या स्थापित करने के लिए, तो इस पुनर्वास करने के लिए भारत सरकार की जो है इनिशिएटिव स्टार्ट हुई थी। दशकों पूर्व से प्रयास किया जा रहा था और सच कहूँ तो 1970 से प्रयास किया जा रहा था। देखिए, एशियाई चीता भारत से विलुप्त हुआ है, दुनिया से नहीं। दुनिया में और कहाँ मिलता है एशियाई चीता? तो एशियन कॉन्टिनेंट के हिसाब से देखा जाए तो ईरान में मिलता है। ईरान से 1970 में हमने प्रयास किया था उसे लाने का, लेकिन वो जो एशियाई चीता था हम लाते और बदले में उनको टाइगर और बाकी चीज़ें देते, ठीक है, लेकिन वो मामला कोई सेट नहीं हो सका। फिलहाल मान के चलिए वो नहीं आ सका। अब बाद, बाद में क्या है, वर्ष 2009-10 से प्रयास किया जा रहा था, है ना। उस बीच में भी लंबे समय के लिए बीच में कोर्ट वाला मामला भी हो गया। देन आफ्टर जो है फाइनली सफलता हमको कब मिली, अभी 17 सितंबर 2022 को फाइनली भारत में 8 चीते की लैंडिंग हुई। ये जो चीता होते हैं वर्ल्ड के फास्टेस्ट एनिमल होते हैं, इसे हमने बहुत पहले भी करंट अफेयर सेशन में कवर किया था, ठीक है। तो ये जो चीता पुनर्वास, देखिए यहाँ पे एक ये होता है अफ्रीकन चीता, एक होता है इंडियन चीता या एशियाई चीता कहा, कहा जाए। एशियाई चीता की आंख जो है लाल होती है और चीता और तेंदुआ में भी डिफरेंस बताया था, मैं उसे तो रिवाइज करा दूंगा, ठीक है। पहले इसको कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पे पहला कंटेंट कवर करते हैं क्या, कि ये जो है मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले के कूनो पालपुर नेशनल पार्क, पहली बात तो याद रखिएगा कूनो नेशनल पार्क भी अभी रिसेंट रिसेंट में बना है, ठीक है। पहले कूनो जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था, उसके बाद रिसेंट में उसे अपग्रेड कर दिया गया क्योंकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को अपग्रेड किया जा सकता है नेशनल पार्क में। तो कूनो नेशनल पार्क है ना, और आप कहते हैं कि लेटेस्ट जो 3 नेशनल पार्क बने हैं, तो एक कूनो नेशनल पार्क है, है ना, एक रायमोना नेशनल पार्क है और देहिंग पटकाई नेशनल पार्क है, ठीक है। वो दोनों आसाम पे है और ये जो है आपका क्या कहाँ पे है, आपका मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र जोन पे है, ठीक है, खासकर मध्य प्रदेश जोन में, ठीक। तो यहाँ पे देखते हैं कि श्योपुर जिलों के कूनो पालपुर नेशनल पार्क में है ना, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है क्या है आपका नामीबिया, वहां से हमने 8 इस प्रकार चीता का जो है यहाँ पे हम भारत में उसे आ, वापस से पुनर्वास करने के लिए हम उसे लेकर आए हैं। ऐसे 50 से अधिक जो है लगभग हम चीता लेकर आएंगे समय समय पर, ताकि भारत में इसका क्या है पुनर्वास फिर से हो सके। क्यों हो सके और क्या इंपॉर्टेंट है, क्यों चीता पर इतना फोकस किया गया है, मैं इसे बताने वाला हूं कुछ मिनटों में। पहले ये समझिएगा इसके बैकग्राउंड को। तो ये चीता पुनर्वास योजना जो तैयार की गई थी एनटीसीए है ना, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी या national tiger authority conservation authority, राष्ट्रीय बाघ विकास प्राधिकरण के द्वारा ये योजना तैयार की गई। इसमें इसकी जो हेल्प किया मददगार जो संस्था थी world wild life institute WII, भारतीय वन्यजीव संस्थान ने भी इसमें मदद किया, ठीक है। सो दोनों ही केंद्र सरकार की है। तो यहाँ पे उसके बाद फाइनली नामीबिया से हमने 8 चीतों को भारत लेकर आए। अब हुआ क्या कि भारत में चीता कब एक्सटिंक्ट हुआ, कब विलुप्त हुआ, तो कहा जाता है कि 1947 से 1948 तक क्या भारत में चीता मिलते थे, वो भी छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के बॉर्डर वाले जोन पर, और मैं कहूँ तो भारत छत्तीसगढ़ के कोरिया ज़िले में, ठीक है, यहाँ पर जो है एशियाई चीता मिला करता था, ठीक है, क्योंकि ये वो जोन है जहाँ पे चीता के लिए सबसे एक्लेमेटाइज और डेंस फॉरेस्ट जोन है ये भी, तो यहाँ पे ये मिला करता था। अब उस ज़माने में है ना, ये लगभग आज़ादी के पहले पहले का, आज़ादी के आसपास का समय है, है ना, तो आज़ादी के पहले से और आज़ादी के बाद तक भी क्या है, उस समय राजा महाराजाओं का एक बड़ा शौक हुआ करता था कि वो हंटिंग या शिकार करते थे, ठीक है। तो उस समय क्या है, ऐसे वाइल्ड एनिमल को प्रोटेक्ट करने के लिए कैसे रूल्स रेगुलेशन बने नहीं थे, वो तो 1972 में बना, आप देख रहे थे, है ना, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में बना, जिसके बाद जो है national park wild life sanctuary को ज़्यादा ज़्यादा मान्यता, ज़्यादा एम्पावर किया गया, ठीक। तो उस समय क्या है, तत्कालीन समय में, है ना, आ, जो है रामानुज प्रताप सिंह देव जी साहब के द्वारा क्या है, उस समय जो है अंतिम समय में वहाँ पे बीबीसी के हिसाब से मैं कह रहा हूँ कि उस समय 1947-48 में अंतिम शिकार किया गया और वहाँ पर, है ना, वहाँ पर जो है चीते की जो है लास्ट जनरेशन आई। कौन से चीता? एशियाई चीता। दो बातों को ध्यान रखना है, चीता विलुप्त भारत से हुआ है, वो भी एशियाई चीता, दुनिया से नहीं, ईरान में अभी भी मिलता है। तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, उसी एशियाई चीते को भारत में लाते, लेकिन हमने प्रयास किया था लेकिन नहीं हो पाया, what ever it may be, ठीक। दूसरा, अब हम क्या किए, हम अफ्रीकन चीते को भारत लेकर आ रहे हैं। अब चीते, चीता क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं उस पर फोकस करूंगा। लास्ट पॉइंट समझ लीजिए कि जब ये अंतिम चीता 47-48 में मिला है ना, उसके बाद देखते हैं उन्नीस सौ बावन में भारत से पूर्णतः विलुप्त कर दिया गया, माना गया। ये विलुप्त हुआ, एक्सटिंक्ट हो गया, कौन डिसाइड करता है? तो ये रेड डेटा बुक एक पब्लिश होती है IUCN, International Union for Conservation of Nature, जिसका जो है हेडक्वार्टर कहाँ पे, ग्लैंड या ग्लैंड है जो स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। ये दुनिया का फास्टेस्ट एनिमल है। यहाँ पे तेंदुआ और चीता वाली बात मैं बता रहा हूँ। तेंदुआ में ये जो डॉट डॉट होता है ना, ये फेस तक नहीं जाता कभी भी, ठीक, लेकिन चीता में पूरा फेस तक जाता है, ठीक है। इसे मैं बड़ा कर दूं क्या, तो यहाँ पे देखिए ये जो फेस तक डॉट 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 जो देख रहा है ना, ये कभी भी तेंदुआ में नहीं जाता, चीता में ऐसा जाता है, ठीक है। दूसरी बात, ये जो धारी दिख रही है, ब्लैक जो आपकी धारी दिख रही है, आंसू निकल रहा है टाइप का, ये सिर्फ चीता में मिलता है, तेंदुआ में नहीं मिलता, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये अफ्रीकन चीता है, एशियाई चीता नहीं है। लेकिन चीता में ये दो चीज़ें कॉमन होती हैं, ये डॉट डॉट पूरे फेस तक आ जाती है और वो जो आंसू टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, वो जो धारी दिख रही है, ये मिलता है चीता में। चीता रात को शिकार नहीं करता, डे को शिकार करता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, है ना। अब ये बात ध्यान रखेंगे। उसके बाद फास्टेस्ट एनिमल है मैंने कह दिया। अब यहाँ पे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट कंटेंट है, इसी कंटेंट की मैं बात कर रहा था जो अलग है बाकी चीज़ों से, कि जब अफ्रीकन चीता, इधर देख रहे हैं अफ्रीकन चीता, इधर देख रहे हैं एशियन चीता, है ना, यहाँ पे इसका आंख जो है रेड कलर का है और इसका आंख नहीं है, धारियां दोनों में मिल रही है, डॉट डॉट दोनों के फेस तक पहुंच गया है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। दोनों ही आ, मतलब रात में शिकार नहीं करते, दिन में करते हैं। दोनों को ही कहा जाता है अम्ब्रेला स्पीसीज। अम्ब्रेला स्पीसीज कहने का मतलब क्या है मैं बताऊंगा अभी थोड़ी देर में अगले स्लाइड में, है ना, क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी बताऊंगा। फिलहाल हमको यहाँ पे दो तीन बातों को फोकस करना है कि इसका नाम क्या है।
अफ्रीकन चीता जो भारत में बसाया जा रहा है उसका नाम भी इंपॉर्टेंट हो गया, और जो भारत में मिलता था उसका नाम भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भारत का है, ठीक है। या एशियाई चीता का नाम देखिए क्या है तो, और अफ्रीकन चीता का नाम क्या है। इसका साइंटिफिक नेम है क्या है, एसिनोनिक्स जुबेटस। एसिनोनिक्स जुबेटस क्या है, अफ्रीकन चीता का नाम है, और इसका नाम भी एसिनोनिक्स जुबेटस है, लेकिन वेनेटिकस जोड़ गया है बस। तो वेनेटिकस जुड़ गया है तो ये क्या एशियन चीता हो गया। देखो आपको एक बात को समझनी है, ये सब बिल्ली फैमिली वाले हैं। आपका क्या क्या है, चीता, तेंदुआ, चाहे अफ्रीकन चीता हो, एशियन चीता, कुछ भी हो, तो चीता, तेंदुआ, बिल्ली, आपका आ, कहना चाहिए टाइगर, लायन, सब एक ही फैमिली वाले हैं, ठीक है। अब कुछ सब में क्या है स्ट्रक्चर देखो, उनका जो है शेप अगर वो देखा जाए तो ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, बस साइज बड़ा बड़ा है, ठीक है। कुछ बड़े होते हैं पूरे फॉरेस्ट में मिलते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि बिल्ली फॉरेस्ट में भी मिलती है, ठीक है, जंगली बिल्ली भी कह देते हैं, तो वो बिल्ली कुछ घरेलू बिल्ली भी होती है, लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा दोनों सब के सब एक ही फैमिली वाले हैं। अब यहाँ पे इसका नाम इंपॉर्टेंट है, ये एसिनोनिक्स जुबेटस और एसिनोनिक्स जुबेटस वेनेटिकस, ठीक है। अगर एशियाई अफ्रीकन चीते की बात करें तो कंप्लीटली अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में मिलता है। इसकी संरक्षण स्थिति देखा जाए तो आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट में वनरेबल है, मतलब इनके नंबर्स बहुत हैं अभी भी, हालांकि ये थोड़ा सा ए, कहना चाहिए संवेदनशील आ गया है, वनरेबल आ गया है, लेकिन इनके नंबर्स फिर भी ज़्यादा हैं। और अगर हम सिटेज, सिटेज को मैं कईयों बार बता चुका हूँ, सिटेज का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, ये भी क्या है, फ्लोरा फोना के कंजर्वेशन से रिलेटेड है इंटरनेशनल लेवल पे, तो उसके अपेंडिक्स वन में लिस्टेड है, कौन सा, अफ्रीकन। और ये डब्ल्यू पी ए कहते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के परिशिष्ट टू में है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है नीचे वाला, क्योंकि ये भारत में national park wild life sanctuary किससे बने हैं, किससे प्रोटेक्शन मिलता है, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट से ही मिलता है, ठीक है, तो उसे डब्ल्यू पी ए भी कह सकते हैं। तो इसमें कौन से अपेंडिक्स में शामिल है, अपेंडिक्स टू, परिशिष्ट टू में शामिल है। अब जब एशियाई चीता की बात करते हैं तो एशियाई चीते का इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखा जाए तो भारत और भारत के आसपास के क्षेत्रों में, तो भारत से तो विलुप्त हो गया है, अभी कहाँ मिल रहा है, अभी ईरान में मिल रहा है, तो हंड्रेड से भी कम है। और अगर देखा जाए अलग अलग सोर्सेज में अलग अलग डेटा है, कुछ में कहा गया फिफ्टी फाइव आसपास है, है ना। तो अब फिलहाल ये क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, अति संकटग्रस्त, सी आर कहते हैं, है ना। आईयूसीएन की जो कोडिंग होती है ना अलग अलग होती है, जिसमें कि हम देखते हैं ये सी आर में है, यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है।
अति संकटग्रस्त है। इसके बाद जो है एक्सटिंक्ट फ्रॉम वाइल्ड हो जाएगा, उसके बाद फाइनली एक्सटिंक्ट हो जाएगा, जैसे भारत में हुआ था। लेकिन दुनिया से अभी एक्सटिंक्ट नहीं हुआ है, ईरान में मिल रहा है, इवन भारत में जो है जहां मिलता था मैंने बता दिया। तो हम जब री, आ, उसे फिर से क्या कर रहे हैं, री इंट्रोडक्शन कर रहे हैं भारत में, तो आने वाले समय में इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी ऑब्वियसली, ठीक। तो ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे दो बातें और समझनी है, सिटेस के ये भी अपेंडिक्स वन में है और यहाँ पे भी अपेंडिक्स वन में है, तो दोनों चीजें कॉमन है। दूसरा, इसमें 1972 के अपेंडिक्स टू में है, तो इसमें भी अपेंडिक्स टू में है, सेम। डब्ल्यूपीए का मतलब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है ना, वन्यजीव जो है संरक्षण अधिनियम है। तो ये दोनों चीजें तो कॉमन है, ये और ये कॉमन है, और यही चीजें एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। और ये रेड लिस्ट में जो है भारत में अगर कहा जाए तो ये तो एक्सटिंक्ट है, ये ग्लोबल स्टेटस है। ग्लोबल स्टेटस क्या है? अति संकटग्रस्त। भारत में ये क्या है? एक्सटिंक्ट। ये एक्सटिंक्ट वाली बात समझ में आई क्या आप लोगों को? देखिए इसको मैं थोड़ा सा यहां बता देता हूं, एक्सटिंक्ट का मतलब कैसे होता है। देखिए अगर हम पहले भी किसी ने करंट अफेयर की क्लास अटेंड की होगी, मैं बता चुका था कि क्या होता है कि कोई भी मान लो वनरेबल है, वनरेबल से थोड़ा और ज्यादा हो जाएगा तो इंडेंजर्ड हो जाएगा, ईएन बन जाएगा। ईएन से इंडेंजर्ड मतलब संकटग्रस्त, संकटग्रस्त से और ज्यादा चला जाएगा तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो जाएगा, उसे हम कहते हैं सीआर कहते हैं। सीआर के बाद जो है मैं यहां नीचे लिख दे रहा हूं, सीआर के बाद क्या है, अगला जो जाता है वो है एक्सटिंक्ट फ्रॉम वाइल्ड, तो ईडब्ल्यू कह दिया जाता है। ईडब्ल्यू के बाद फाइनली एक्सटिंक्ट माना जाना, मान लिया जाता है, ठीक। तो ये सीक्वेंस है इसका, है ना, ये सीक्वेंस है। cgpsc मेंस में भी पूछा जा चुका है इसे कंप्लीटली कि लाइक फ्लोरा फोना के जो कंजर्वेशन की आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट में जो अलग अलग कैटेगरी है उसको लिखिए, है ना, बड़े क्वेश्चन में पूछा जा चुका है। यूपीएससी और अदर राज्य के पीएससी में भी ये क्वेश्चन बहुत आसानी से पूछा जाता है क्योंकि बहुत ही आ, बड़ी लिस्ट होती है रेड डेटा बुक, ठीक। तो ये बात ध्यान रखना, vulnerable, endangered, critically endangered, extinct from wild और एक्सटिंक्ट। हिंदी में कहूं तो संवेदनशील, संकटग्रस्त, अति संकटग्रस्त, एक्सटिंक्ट फ्रॉम वाइल्ड, वनों से विलुप्त और पूर्णतः विलुप्त। तो भारत में ये एशियाई टाइगर, एशियाई चीता, एशियन चीता कंप्लीटली एक्सटिंक्ट है, कोई भी मेंबर नहीं मिलता। लेकिन ग्लोबल स्टेटस क्या है इसका? सीआर है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। तो एक बार जब प्रश्न पूछेगा तो चेक कर लेना भारत के संदर्भ में पूछ रहा है या ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में पूछ रहा है, ठीक है। इतनी बातें आप याद रखिएगा। अब मैं आपको बताता हूं, क्या बताता हूं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उनके डॉक्यूमेंट में कुछ बातें लिखी हैं कि क्यों चीता इंपॉर्टेंट है, तो इसे हम Environmental एंगल से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि ये चीता देख रहे हैं, बहुत ही आजू बाजू देख रहे हैं, बहुत ग्रीनरी देख रहे हैं, मतलब कहा जाए इनके लिए एक अच्छा एक एक्लेमेटाइज लाइक वहां पे क्लाइमेट है कह सकते हैं, या एक्लेमेटाइज सिचुएशन में अच्छी स्थिति में है कह सकते हैं।
अब इसका मतलब क्या है कि जब जहां पे भी क्या होता है चीता मिलता है तो चीता को कहा जाता है अम्ब्रेला स्पीसीज, अम्ब्रेला कहा स्पीसीज कहा जाता है। अम्ब्रेला स्पीसीज का मतलब क्या होता है, अम्ब्रेला से या छाता से आपको दो चीजों की सुरक्षा मिलती है, धूप से और बारिश से, दोनों से मिलती है। अब जहां पर भी अम्ब्रेला स्पीसीज होगा, जैसे एग्जांपल है टाइगर, लायन, चीता, तेंदुआ, ये जो होते हैं ये क्या होते हैं, कार्निवोर्स होते हैं, ये मांसाहारी होते हैं और ये लोग बाकी जो एनिमल का हंटिंग या शिकार करते हैं। तो आप यहाँ पे एक बात पर फोकस करिएगा, किसी एरिया में टाइगर, लायन, तेंदुआ, चीता वगैरह है, मतलब टॉप लेवल पे जो कार्निवोर्स होते हैं, इसे टॉप कंज्यूमर भी कहते हैं हम, क्योंकि उसे और कोई मार के नहीं खाता, इसलिए हम उसे टॉप कंज्यूमर कहते हैं, शीर्ष उपभोक्ता। उसे वो मान लो वहां पे मौजूद है तो उसके आसपास बाकी एनिमल्स वगैरह नहीं जाएंगे क्योंकि शिकार होने का डर होगा। ठीक है, पहला फायदा क्या हो गया, मैं वन बाय वन सभी को बता देता हूं। देखिए पहला फायदा क्या हुआ कि हमने समझा कि किसी एरिया में, किसी एरिया में चीता के प्रेजेंस के मात्र से ही उस एरिया में बाकी एनिमल नहीं जाएंगे जो ग्रेजिंग करते हैं, जो दूसरे चीजों को क्या है इस प्रकार, अ, लाइक कह सकते हैं, अ, ग्रेजिंग करके उस एरिया में नहीं जाएंगे क्योंकि खुद शिकार बन सकते हैं। तो उस एरिया के जो फ्लोरा फौना होते हैं ना, वो जो छोटे-छोटे फ्लोरा फौना होते हैं जो कभी भी चीता शिकार नहीं करता, वो सब वहां पे बच जाएंगे। बच जाएंगे तो वो क्या है, वहां पे ग्रेजिंग एनिमल जाते तो चराई कर लेते और वो चराई करने वाले को दूसरे एनिमल क्या शिकार करते। तो फिलहाल पहला पॉइंट मैंने कहा कि अगर उस एरिया में बाकी एनिमल नहीं जाएगा तो जो है फ्लोरा फौना अच्छे से डेवलप होंगे, पॉइंट नंबर वन। दूसरा, तो यहां पे मैंने क्या कहा कि इकोसिस्टम, इकोसिस्टम जो है ज्यादा क्या हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। ठीक, बेहतर किस सेंस में, फ्लोरा और फौना के सेंस में, क्योंकि उस एरिया में बाकी लोग नहीं जाएंगे तो आसानी से ग्रो करेंगे, नॉन डिस्टर्बिंग जोन हो जाएगा। दूसरा पॉइंट, चीता की खुद की क्या है, यहाँ पे पुनर्वास करना है। चीता पुनर्वास भारत में विलुप्त हो गया तो चलो चीता को फिर से बसाएंगे, ये दूसरा ऑब्जेक्टिव है। तीसरा ऑब्जेक्टिव ये है कि यह क्या है, अम्ब्रेला स्पीसीज है। अम्ब्रेला स्पीसीज होने पर क्या होता है कि इस एरिया में, इस एरिया में इकोसिस्टम, इकोसिस्टम रीस्टोर हो जाता है। रीस्टोर हो जाता है कहने का मतलब कि वहां पे अब ह्यूमन बीइंग का भी डिस्टर्बेंस कम हो जाएगा, क्योंकि उस एरिया में टाइगर, लायन, चीता और बाकी सब चीजें दिखेंगी। तो उस एरिया में क्या होगा, इकोसिस्टम क्या हो जाएगा, रीस्टोर हो जाएगा। इसका मतलब है वहां ग्रीनरी बढ़ जाएगी, क्योंकि ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग भी उधर जाने से डरेगा, क्योंकि ह्यूमन बीइंग का मतलब यहाँ फैक्ट्री वैक्ट्री से ही केवल शामिल नहीं है, वहां पे लोकल जनजाति या लोकल पीपल जो है, या फिर कहा जाए कि जो, आ, कभी अतिक्रमण किया करते थे अब नहीं करेंगे क्योंकि उनकी पॉपुलेशन ज्यादा है उस एरिया में। ठीक है, और यहाँ पे ये बात ध्यान रखना, इससे फायदा क्या होगा, कार्बन सिंक बढ़ेगा। कार्बन सिंक बढ़ेगा, ये वही पॉइंट बता रहा हूं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की साइट में है। कार्बन सिंक बढ़ेगा मतलब एटमॉस्फेयर में कार्बन को एब्जॉर्ब करेगा, जो क्या है ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और यदि हम कार्बन सिंक बढ़ता है मतलब कार्बन को खींच लेता है, तो क्या है क्लाइमेट चेंज को रोका जा सकता है। छोटा देखो, एक छोटी सी चीज कर रहे हैं, कितने सारे फायदे हैं, ठीक है। इकोसिस्टम बेहतर हो जाएगा, चीता का पुनः आवास प्राप्त हो जाएगा, इसकी इनकी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, इकोसिस्टम रिस्टोर हो जाएगा, क्योंकि बाकी लोग उधर जाने से डरेंगे, बाकी एनिमल प्लांट सब डरेंगे, एनिमल और बाकी लोग, ठीक है। इससे कार्बन सिंक बढ़ जाएगा, कार्बन को एब्जॉर्ब करने जो है लाइक ग्रीनरी बढ़ जाएगी, तो कार्बन आसानी से सिंक होगा फोटोसिंथेसिस से, ठीक है, क्योंकि CO2 को वो क्या करेंगे, यूटिलाइज करेंगे, CO2 में आपका कार्बन है, ठीक। तो ये पॉइंट हो गया। अब उसके बाद यदि ऐसा कर लेते हैं तो क्या होगा, अल्टीमेटली उस एरिया में क्या है, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी बढ़ जाएगी। उससे फ़ायदा ये होगा कि वो इकोसिस्टम में जो फूड चेन होती है वो फूड चेन समृद्ध हो जाएगी, ज़्यादा रिच हो जाएगी। और आने वाले समय में हम देखते हैं इको टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इसे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो ये जो पांच पॉइंट थे आपके साइट में दिया हुआ था उसी के अकॉर्डिंगली है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है अम्ब्रेला स्पीसीज। अम्ब्रेला स्पीसीज किसी एरिया में है तो बाकी को वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। जैसे कि टाइगर था तो टाइगर जिस क्षेत्र में होगा तो उस एरिया के आसपास कोई दूसरे ग्रेजिंग एनिमल या कोई दूसरे व्यक्ति या ह्यूमन बीइंग वगैरह वो नहीं भटकेंगे, क्योंकि डर होगा, ठीक है। इससे कारण क्या है, उस एरिया के फ्लोरा फोना को सबको प्रोटेक्शन मिलेगा। तो उस टाइगर या चीता के प्रेजेंस के कारण उस एरिया में एक अम्ब्रेला टाइप का पूरा एक प्रोटेक्शन मिल गया, तो इसी कारण इसको ज्यादा फोकस किया जा रहा है। अब हम देखते हैं आज के सेशन में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट को। तो आज का हमारा फैक्ट है हाइड्रोजन से रिलेटेड। हाइड्रोजन जिसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, वन होता है, ठीक। इसके बारे में कुछ बातों को समझना है हमको। इस हाइड्रोजन को कहा जाता है भविष्य का ईंधन, फ्यूल ऑफ द फ्यूचर, भविष्य का ईंधन कहा जाता है। पॉइंट नंबर वन। दूसरा पॉइंट याद रखते हैं, इसका जो आइसोटोप होता है, आइसोटोप समझते हैं, इसका एटॉमिक नंबर सेम और यहाँ पे इसका एटॉमिक मास अलग, परमाणु क्रमांक समान और परमाणु भार अलग अलग, उसे आइसोटोप या समस्थानिक कहा जाता है। तो इसका आइसोटोप है, याद रखिएगा, पहला है क्या है, वन एच वन, मतलब इसका एटॉमिक नंबर क्या है, वन है, इसका यहाँ पे परमाणु भार भी क्या है, वन है। इसे कहा जाता है प्रोटियम, ठीक है, प्रोटियम। दूसरा कहा जाता है कि इसका एटॉमिक नंबर सेम होगा, है ना, परमाणु क्रमांक सेम होगा, परमाणु भार अलग अलग होगा, तो वन एच टू, परमाणु क्रमांक एक है, परमाणु भार दो है, तो इसे कहा जाता है ड्यूटीरियम, ड्यूटीरियम, ठीक। ये दूसरा फैक्ट है। और इससे रिलेटेड एक और फैक्ट, ट्राइट्रियम, इसका परमाणु क्रमांक एक, परमाणु भार तीन, इसे कहा जाता है ट्राइट्रियम, ट्राइट्रियम।
ठीक है, ये तीनों चीजें याद रखनी है। अब इसे मैं क्यों बता रहा हूं, जैसे पानी का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ होता है ना, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं जल या वाटर कहते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन को यूज कर रहे हैं। यदि मैं ड्यूटेरियम को यूज करूं तो मैं क्या लिखूंगा, डी टू ओ लिखूंगा। तो डी टू ओ को कहा जाता है हैवी वाटर या भारी जल कहा जाता है, भारी जल कहा जाता है। अब इंटरेस्टिंग पॉइंट क्या है, सात हजार मॉलिक्यूल्स में एक मॉलिक्यूल ऐसा होता है, सात हजार अणुओं में एक अन, सात हजार यहाँ पे हो गया मॉलिक्यूल में केवल एक मॉलिक्यूल ऐसा होता है, क्या है ये, भारी जल होता है। इतना ज़्यादा क्या है ये दुर्लभ है कि जल जो है, जल का सात हजार मॉलिक्यूल्स में एक मॉलिक्यूल क्या होगा, भारी जल का होगा। ये बात ध्यान रखिएगा। ये भारी जल को एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका जा चुका है। भारी जल भारत में कहाँ बनाए जाते हैं, वैसे तो अभी बहुत अलग-अलग जगह बनाए जा रहे हैं, लेकिन मुख्यतः है यहाँ पे है ट्रॉम्बे। ट्रॉम्बे का जो है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, यहाँ पे ट्रॉम्बे में बनाया जाता है। अब यहाँ भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में बनाया जा रहा है ट्रॉम्बे में, तो कुछ तो बातें होंगी, कुछ तो उसका जो है यूटिलिटी, उपयोगिता होगी। उसकी उपयोगिता क्या होगी, जब न्यूक्लियर रिएक्टर होता है ना, तो न्यूक्लियर रिएक्टर में दो टाइप का यूज होता है। ये मंदक के तौर पे यानी मॉडरेटर के तौर पे भी यूज होता है, और दूसरा शीतलक के तौर पे भी यूज होता है, कूलेंट के तौर पर भी यूज होता है। कौन सा भाई, डी टू ओ यूज होता है। तो ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि डी टू ओ मतलब भारी जल, जो सात हज़ार अनुपात एक होता है, मतलब सात हज़ार में एक मॉलिक्यूल ऐसा होगा। और ये Bhabha atomic research centre Trombay में बनाए जाते हैं। और ये जो है इसके आइसोटोप ये हैं, भविष्य का ईंधन है, इसे मंदक और शीतलक न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज़ किया जाता है मॉडरेटर और कूलेंट के तौर पे। बस इतना फैक्ट आज हम समझते हैं। चलिए हम आगे चलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। चलिए अगला देखते हैं पीएम प्रणाम योजना। पीएम प्रणाम योजना बेसिकली किससे रिलेटेड है, ये रिलेटेड है आपके फर्टिलाइजर्स से लेकर। फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, देखो जब हम फार्मिंग करते हैं, कृषि करते हैं, तो कोई भी फार्मिंग का तरीका हो, उनको न्यूट्रिशन को चाहिए। किसको, प्लांट को न्यूट्रिशन तो चाहिए ही चाहिए। अब न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो प्लांट में क्या है, दो टाइप के न्यूट्रिएंट होते हैं, एक मैक्रो न्यूट्रिएंट होता है, एक माइक्रो न्यूट्रिएंट होता है। एक टिपिकली धान की खेती करने वाला किसान को कुछ चीजें तो बहुत आवश्यक हो जाती है, एक है यूरिया, एक है डीएपी डाई अमोनियम फास्फेट, और तीसरा है आपका सुपर फास्फेट, और चौथा है पोटास। ठीक है, तो ये चार चीजें यूरिया, डीएपी, सुपर फास्फेट और कह दें पोटास। अब ये सब क्या है, ये न्यूट्रिशन ही है जिसे फैक्ट्री में बनाया गया। अब फैक्ट्री से बनाने के बाद किसानों को उसे बांटा गया, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग से लेके उसके ट्रांसपोर्टिंग और ट्रांसपोर्टिंग से लेके डिस्ट्रीब्यूशन और डिस्ट्रीब्यूशन के बाद फाइनली किसान के हाथ आते आते तक बहुत बड़ा एक्सपेंस जो है बेयर होता है। तो बहुत बड़ा एक्सपेंस को जो है कौन पूरा करता है, गवर्नमेंट बहुत सब्सिडी देती है।
सब्सिडी कहने का मतलब छूट देती है। अब ये सब्सिडी जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। जैसे मेरे पास जो डेटा है, है ना, दो हज़ार बीस इक्कीस में 1.62 करोड़ था और 2.25 करोड़ अभी इस साल है, 2.2 लाख करोड़, ठीक है। और उससे पहले देखा जाए तो 1.62 करोड़, 62 लाख करोड़, तो इतना ह्यूज और भारी भरकम अमाउंट इसमें यूज हो रहा था। तो अब क्या है, हम एक ऐसा स्कीम जो है लॉन्च करने वाले हैं, ये अबाउट टू लॉन्च है, याद रखिएगा। इसका पूरा खाका तैयार हो चुका है, जिसमें कृषि प्रबंधन हेतु वैकल्पिक तत्वों को हम संवर्धन करेंगे और इसी को ही नाम दे दिया गया प्रणाम पी पीएम प्रणाम योजना, प्रधानमंत्री प्रणाम योजना, जिसमें का जिसका उद्देश्य क्या था कि हम बायो फर्टिलाइजर को हम यूज करेंगे बाकी फर्टिलाइजर के साथ, मतलब एक संतुलित उपयोग, और रासायनिक उपयोग, रासायनिक उर्वरक को जो है कम से कम उपयोग करेंगे। कहने का मतलब एक जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है या न्यू इनोवेटिव टाइप ऑफ जो फार्मिंग है उसको बढ़ावा देंगे। पैरेलली क्या है, हम जो केमिकल फर्टिलाइजर्स है उसके उपयोग को कम करेंगे, ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। अब बात आती है कि इसको कैसे करेंगे, तो बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव लिए गए थे, जैसे कि हमको क्या समझना होता है कि जैसे कि यूरिया चाहिए तो एक बोरी यूरिया के बराबर हमने एक लिक्विड यूरिया बना दिया, है ना। अब यूरिया को लिक्विड फॉर्म में हम यूज करेंगे, घोलेंगे और उसे स्प्रे कर देंगे, अब उससे फायदा हो जाएगा। दूसरा, वो तो केमिकल है फिर भी चलो, अब क्या है, organic farming, vermiculture, zero budget कृषि, ऐसे बहुत सारे इनोवेटिव तरीके से हम केमिकल फर्टिलाइजर का यूज को कम करेंगे। Crop farming, sorry crop rotation वगैरह बहुत सारे ऐसे टेक्निक्स होते हैं। तो एक ऐसा टेक्निक भी लाया गया था जो बेसिकली केमिकल फर्टिलाइजर को जो है बेहतर से बेहतर उसका आउटपुट प्राप्त हो, ऐसा कहा गया था। तो नीम कोटेड यूरिया, एनसीयू का मतलब नीम कोटेड यूरिया। देखो यूरिया जो होती है ना, उसका केवल 30 से 40% भाग ही किसान यूज कर पाता, बाकी 60% पार्ट जो है वो या तो वेपराइज हो जाएगा, या तो पानी के में बह के चला जाएगा, या नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाएगा, अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएगा, जो एटमॉस्फेयर में चला जाएगा। और उस एरिया में एयर पोल्यूशन भी होगा, उस एरिया में क्या है, यूरिया का प्रॉपर यूटिलाइजेशन भी नहीं हो पाएगा। तो उसे रोकने के लिए, उसका लाइक मिस यूज रोकने के लिए, या कहा जाए कि वो जो वेपराइज हो रहा था, वो पानी में जो घुल जा रहा था, नाइट्रेट में और अमोनिया में जो कन्वर्ट हो जा रहा था, उसके ऊपर हम नीम की कोटिंग करेंगे। तो उससे क्या होगा कि अब यूरिया जो है नाइट्रेट में आसानी से नहीं बदल पाएगा और उससे हम किसान को बेहतर फायदा हो पाएगा। सॉइल हेल्थ में भी सुधार होगा, है ना। हम देखें कि ज़्यादा पादप संरक्षण, प्लांट कंजर्वेशन में भी क्या होगा, आ, जो है सुरक्षा मिलेगी, मतलब ज़्यादा फायदा होगा, है ना। रसायनों को उपयोग में कमी हो पाएगी, कीट हमले और रोगों में भी कमी होगी। और जैसे धान, गन्ना और सब बहुत सारे जो दाल कुल वाले पौधों हैं, तो उन सब का प्रोडक्शन ओवरऑल बढ़ जाएगा। तो इन सब का एक ही उद्देश्य है भाई, कुल मिला के न्यूट्रिशन देना, कौन से, ये सभी क्रॉप को। तो न्यूट्रिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इसका स्टैटिक पार्ट थोड़ा देखा जाए तो आइए अब हम समझते हैं। इसका मतलब यहाँ पे समझ में आ रहा है क्या है पीएम प्रणाम योजना का, कि फर्टिलाइजर्स, केमिकल फर्टिलाइजर को धीरे धीरे यूज, यूज से बाहर निकालना। तो अब उसके लिए क्या चाहिए हमको, न्यूट्रिशन चाहिए। तो न्यूट्रिशन क्या डालेंगे हमारा, आ, लाइक ऐसे टाइप के न्यूट्रिशन डालेंगे जो क्या होगा, ऑर्गेनिक फार्मिंग के टाइप का होगा, ऑर्गेनिक तरीके से होगा, उसका केमिकली कोई आ, जो है डिसएडवांटेज नहीं होगा, उसका कोई नुकसान नहीं होगा। तो उसे हम अभी समझते हैं कौन सा न्यूट्रिएंट क्या होते हैं, है ना। ये प्रणाम का फुल फॉर्म थोड़ा लिख लीजिएगा, बड़ा डिफिकल्ट है हालांकि। प्रमोशन ऑफ ऑल्टरनेट, तो पी आर ए प्र हो गया, न्यूट्रेंट है ना, उसके बाद ए फॉर एग्रीकल्चर मैनेजमेंट योजना, तो P R A N A M, ठीक है, प्रणाम योजना, ठीक है। तो प्रणाम योजना, promotion of alternate nutrient of agriculture management, ये प्रणाम हो गया। और फिर लास्ट में योजना, हिंदी में कहा जाए कृषि प्रबंधन हेतु वैकल्पिक पोषक तत्वों का संवर्धन। तो ये पोषक तत्व क्या है, आइए अब हम समझते हैं। मैं पहले भी बता चुका हूं नीम कोटेड यूरिया और साधारण यूरिया में क्या डिफरेंस है। ये स्लाइड में सब चीजें दी हुई हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अकॉर्डिंगली इसे पढ़ सकते हैं। ठीक, मैं अभी एक्सप्लेन करने वाला हूं क्या कि आपको न्यूट्रिएंट का या फिर जो मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट है इसे मैं कवर कराता हूं। ठीक है, माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट की जब बात करते हैं तो दो टाइप के होते हैं। किसी भी पौधे के लिए, पौधे के लिए क्या है, पौधे के पोषक तत्व, ये इसका स्टैटिक पार्ट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये क्या होता है, एक होता है मैक्रो, एक होता है मैक्रो, दूसरा होता है माइक्रो। ठीक है, ये होता है सूक्ष्म पोषक तत्व, ये होता है सूक्ष्म पोषक तत्व, ये होता है दीर्घ पोषक तत्व। ठीक है, अब इसे याद रखना है तो मैंने एक छत्तीसगढ़ी का डायलॉग बताया था पहले से कि इसे याद रखने का तरीका क्या है। मैं इसे ब्लैक में लिख देता हूं, चलो ठीक है, C H O N, carbon hydrogen oxygen nitrogen, कौन, पी के, फास्फोरस पोटेशियम है ना, पी के का मांगत हस, ठीक है, तो एस इस प्रकार हस का एच यूज कर चुके हैं। कौन, पी के का मांगत हस, ठीक है, पी के क्या मांग रहे हो ये पूछ रहा है सिंपल सा। तो इस प्रकार हम देखते हैं टोटल न्यूट्रिएंट कितने होते हैं, सत्रह होते हैं। ये सत्रह में देखते हैं नाइन जो होता है मैक्रो होता है और आठ होता है जो माइक्रो होता है। ये दीर्घ है, ये सूक्ष्म है। तो यहाँ पे नौ हो गया, देखो Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur. तो these are the nine, चार, चार, आठ और एक नौ। ठीक, ये बात समझ में आ गया। वैसे ही माइक्रोन्यूट्रिएंट की जब बात करते हैं तो ये आठ है, तो पेयर पेयर बना लेना। तो ए बी सी का, तो ए ए को भूल जाओ तो क्या बन गया, बी और सी, तो बोरान और क्लोरीन। उसके बाद आपका एक दोस्त है, उसका नाम है फेकू, आयरन और कॉपर, ठीक है, जो थोड़ा सा क्या है, मजनू टाइप का है, तो मजनू तो एम एन और जेड एन, ठीक, एम एन और जेड एन, मजनू, और यहाँ पे देख लेते हैं जिंक, मजनू का एम एन और मजनू का मतलब यहाँ पे जिंक, ठीक। और इमेजिन करिए काल्पनिक कैरेक्टर है, किसी का नाम होगा तो डोंट माइंड इट प्लीज, ये जस्ट निमोनिक्स है, ठीक है, मोनी नाम का, ठीक। तो मोनी मोलिब्डेनम और निकल, तो ए बी सी का ए छोड़ दो तो बी सी बोरान कार क्लोरीन, फिर फेकू का आयरन और कॉपर, फिर यहाँ पे मैग्नीज और जिंक मजनू का, और मोनी का मतलब एमओ मतलब मॉलिब्डेनम, एन ई मतलब एन आई मतलब निकल। तो इस प्रकार आप माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट को याद रख सकते हैं। ये आठ जो है आपका माइक्रो न्यूट्रिएंट है, ठीक, ये बात ध्यान रखना। अब एक्चुअल यूपीएससी का एक क्वेश्चन मैं बता देता हूं। यूपीएससी का प्रश्न जरूर है, लेकिन इस प्रश्न में कुछ गहराई के आधार पर इसे बहुत सारे और दूसरे प्रश्न बन सकते हैं। <coughs> यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है, भारत सरकार में कृषि में नीम लेपित यूरिया, नीम कोटेड यूरिया को उपयोग को क्यों बढ़ावा देती है, ठीक है, तो क्यों बढ़ावा देती है, तो याद रखिएगा कि मृदा में नीम के तेल के प्रयोग से मृदा के सूक्ष्म जीवों द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण बढ़ जाता है। भाई नाइट्रोजन स्थिरीकरण करेगा वही जो नाइट्रो लेग्यूम्स पौधे होते हैं, जो लेग्यूमिनेसी दाल कुल वाले पौधे होते हैं, उसके रूट नोड्यूल में राइजोमियम मिलता है, वही उसे यूज करता है। तो पहला तो ऑप्शन गलत है, ठीक। दूसरा, नीम कोटिंग मिट्टी में यूरिया के विघटन की दर को धीमा कर देता है। Yes, this is the right answer. Nitrate में नहीं बदलने देता, अमोनिया में नहीं बदलने देता, नहीं तो वो वेपराइज हो जाता, ठीक है। तो बी इसका सही उत्तर है। और नाइट्रस ऑक्साइड जो ग्रीन हाउस गैस है, फसल की खेतों द्वारा वातावरण में बिल्कुल नहीं छोड़ा जाता है, रॉन्ग है। और यह विशेष फसलों के लिए खरपतवार और उर्वरक का संयोजन है। भाई उर्वरक का हो सकता है ना, खरपतवार क्यों डालोगे, क्रॉप जो है प्रोडक्शन तो कम हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन है। तो इसमें गहराई क्या है, गहराई ये है कि इस टाइप के जब कंसेप्चुअल टाइप की चीज़ें दी गई होती हैं और भारत सरकार की एक महत्वपूर्ण योजना होती है जो आने वाले समय में ये और तेज़ी से बढ़ेगी, और इसी कारण जो है भारत सरकार जो है एक नई स्कीम भी लेकर आ रही है, पीएम प्रणाम योजना। तो ये इसका गहराई वाला पॉइंट ही है। आने वाले समय में जब पीएम प्रणाम योजना एक्चुअल में लॉन्च हो जाएगी तो उसके बाद देखिएगा इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन होगा।
और ये करंट अफेयर में फिर से आएगा, तो क्यों ना हम इसे यहाँ पढ़ लें। तो जितने भी जो इनोवेटिव टेक्निक्स हैं, चाहे लिक्विड यूरिया हो, चाहे ऑर्गेनिक फार्मिंग हो, जीरो बजट कृषि हो, या फिर कहा जाए यहाँ पे नीम कोटेड यूरिया की बात हो, ये सब चीज़ें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती है। ठीक है, तो आज के लिए आई थिंक ये सभी बातें आप समझ में आ गए होगा आप लोगों को। अब इसके बाद जो है आई थिंक आज का करंट अफेयर का पार्ट जो चारों चीज़ें हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.